हेलो एब्रिवान आएम अलका वेलकम डू अलका लॉर्निंग हॉम इन टूडेज वीडियो आइम गोईं टो डिसकस अवाउट एलकेज इंडियू सिलवर्स 2022-2024 प्री राइटिंग स्ट्रोक्स पहले बच्चों को प्री राइटिंग स्ट्रोक्स दिया जाता है बच्चों को पता होता है फिर भी बच्चों को एक बार प्री राइटिंग स्ट्रोक्स लिखाया जाता है हैंड सेट करने में जैसे कि स्टैंडिंग लाइन, स्लिपिंग लाइन, लेप्ट कर्व, राइट कर्व, आफ कर्व, आफ कर्व, आफ कर्व, डाउन कर्व, वेव, स्लैंटिंग यह एक एक बार बच्चो को लिखाया जाता है, next, then capital letters and small letters, a to z, तो बच्चो को nursery में capital letter पढ़ाया जाता है, कोई कोई school में small letter भी दिया जाता है, अगर आपके बच्चे के school में only capital letter दिया गया है, small letter दिया नहीं गया है, तो आप बच्चो को a to z तक लिखाना चाहिए, हाँ, English में बच्चो को only four line copy में लिखाना बहुत important है, क्योंकि बच्चो का handwriting खीक होगा, ठीक है, तो बच्चो को हम a के साथ small letter है, and b के साथ small letter भी, ऐसे ही बच्चो को लिखाना चाहिए, जिसमें identification, writing and recognition of capital and small letter, तो बच्चो को capital letter and small letter लिखाया जाता है, and बच्चे recognize करते है, capital letter क्या है, और small letter क्या है, जिब एक साथ लिखेंगे न, तो compare कर पाएंगे, capital letter and small letter, ठीक है, then knowledge of letter related word, तो letter related word बच्चो को पढ़ाया जाता है, जैसे कि a for apple, b for ball, c for cat, ऐसे ही बच्चो को letter related words पढ़ाया जाता है, then next, write the small letters of the given capital letters, तो बच्चो को a to z पढ़ाने के बाद, both capital and small letter, तो बच्चो को क्या किया जाता है, वो activity दिया जाता है, जैसे कि write the small letters of the given capital letters, जैसे कि कुछ हमने capital letters दे दिये, तो बच्चो को इसका small letter लिखना होता है, okay, जैसे कि, okay, then match the capital letters with its small letters, एसे ही same, बच्चो को हम कुछ capital letters दे देंगे, and इस side में small letters दे देंगे, और बच्चो को match करने के लिए देंगे, write the missing letters, हाँ, यहाँ पर हम missing letters भी दे सकते हैं, only capital letters में भी दे सकते हैं, and small letters में भी दे सकते हैं, क्यूंकि एसे हम बहुत सारा activities बच्चो को LKG में का रहते हैं, first quarter में, क्यूंकि बच्चो का जब तक अच्छे से letter clear नहीं हो जाता है, वो अच्छे से word नहीं लिख पाते हैं, अगर एक बच्चा अच्छा से letters recognize कर पाता है, लिख पाता है, तो बहुत easily बच्चा words भी लिख पाएगा, इसके लिए कोई भी problem नहीं होगा, then write the missing letters, then circle the correct alphabet of the given picture, कुछ picture दिया जाता है, तो बच्चो को उसका correct alphabet को circle करना होता है, जैसे हमने एक ball का picture दे दिये, तो यहाँ पर हम A, B, C दे दिये, तो बच्चो को picture के related जो letter है, उसको circle करना होता है, इसे ball को circle करना होता है, इस type का हम activities भी कराता है, पूरा A to Z तक, ठीके, कराना चाहिए, इसे दे देंगे, तो बच्चो को हम orange करने के लिए देंगे, कैसे बच्चा इसको orange करके लिखेगा, like A, B, C, D, इसे भी, ये भी activities हम बच्चो को दे सकते हैं, ओके, then knowledge of vowels, यहाँ पर इसके बाद जब letter clear हो जाता है, अच्छे से बच्चा लिख पाता है, recognize कर पाता है, तो इसके बाद हम क्या करेंगे, बच्चो को पढ़ाएगे, जो कि A, E, I, O, U, then इसके बाद, use of A और आन, बच्चो को हम vowels पढ़ाने के बाद, A और आन का यूज करेंगे, यहाँ पर बच्चो का knowledge आ जाता है, कौन सा consonant है, कौन सा vowel है, तो हम जब भी बच्चो को words पढ़ाएगे, तो before यह तो सबको पता है, जैसे कि, before vowel तो बच्चो को आन लिखना होता है, and before consonant बच्चो को A लिखना होता है, तो यह से भी हम कुछ activities बच्चो को बना के दे देंगे, जैसे कि, एग, ठीके, तो यहाँ पर हम बच्चो को A और अन फिल अप करने के लिए हम दे सकते हैं, then phonics, बच्चो को LKG में phonics पढ़ाया जाता है, phonics में आता है, learn sound of the alphabets, यह बहुत important है, बच्चो को read करने में, write करने में, words and sentences तक, तो बच्चो को sounds of alphabets learn करना बहुत important है, जैसे कि हम, मैंने एक already video मेरे channel ले provide कर चुकी हूँ, अब जाके check कर सकते हैं, जैसे कि A, apple, B, ball, C, cat, इससे बच्चो को हम alphabets का sound learn कराएंगे, okay, next learn two letter words, बच्चो को हम direct three letters words नहीं पढ़ाएंगे, पहले बच्चो को हम two letters words पढ़ाएंगे, he, me, we, go, no, so, बच्चा, easily इसको read कर पाएगा, two, is, do, an, in, इससे बहुत सारे two letters words है, तो बच्चो को हम यह पहले पढ़ाएंगे, ठीके, इसका वाक्षिट बना के मैं provide कर दूँगे, अगर आपको चाहिए तो please आप मुझे comment करके बोल सकते हैं, ठीके, then next, learn CVC words, two letters words पढ़ने के बाद CVC words बच्चो को पढ़ाया जाता है, जैसे consonant, vowel, consonant, जैसे C, A, T, cat, B, A, T, bat, ऐसे ही हम पढ़ाएंगे, consonant, vowel, consonant, तो इसको पढ़ाने से पहले बच्चो को यह learn कराएंगे, 80 words, ठीके, 80 का sound क्या है, 80 को हम कैसे पढ़ाएंगे, 88, ठीके, 88, तो इसके बाद बच्चे का को का, 80 का sound बच्चो को पता होता है न, तो क, 8, cat, ब, 8, bat, इसे ही हम बच्चो को पढ़ाएंगे, जैसे कि A, E, I, O, U, हर vowels का जैसे कि A sound का, E sound, I sound, O sound, U sound का, जो CVC words होता है न, वो हम बच्चो को learn कराएंगे, तो इसका worksheet भी मैं provide कर दूंगे, ओके, दिन, write the name of the given picture, कुछ picture बच्चो को दिया जाता है, जैसे कि, क्याट का picture दे दिये, तो यहाँ पर बच्चो को इसका name लिखना होता है, बच्चो अल्रेड़ी, यह CVC words पर चुका होता है, तो इसके बाद बच्चा easily लिख पाएगा, इससे जो picture का, जो की only CVC related words है, ठीके, then write the rhyming words, बच्चो को rhyming words प्राक्टिस किया जाता है, जैसे CAT cat, BAT bat, ठीके, इससे rhyming words बच्चो को पढ़ाय जाता है, then rearrange the letter, ओके, लेटर को rearrange करना है, और इसको words बनाना है, जैसे कि, एके cat का picture जैसे सरी, bat है, ठीके, एके bat है, तो bat का picture दिया गया है, T, A, B लिखा गया है, इसको बच्चो को rearrange करके लिखना है, जैसे B, A, T, ऐसे ही बच्चो को लिखना होता है, ओके, then match the rhyming words with the same rhyming words, one side में कुछ rhyming words दे देंगे, another side में, और कुछ rhyming words हम दे देंगे, तो बच्चे इसको arrange करके लिखेंगे, then match the rhyming words with the same, sorry, then practice sentences reading, तो बच्चो को sentences practice किया जाता है, छोटा-छोटा sentences जैसे, यहाँ पर दिया गया है, ऐसे यह जो words है, two letter words, इसको पढ़ने के बाद बच्चा इसे read कर सकता है, I am at a park, okay, it is an ant, picture देखके, बच्चा read कर सकता है, और एसे भी हम जब भी sound, जो भी sound पढ़ाएंगे, उसके related जो sentences है, हम उसको पढ़ा सकता है, जैसे कि cat, bat, rat, यह पढ़ने के बाद बच्चा a cat and rat, जैसे बच्चा read कर सकता है, यह बहुत easily बच्चा पढ़ सकता है, जैसे कि a cat, a cat, a sad, तो बच्चा easily a cat, a cat, a sad, a dad, a rag bag, इसे बच्चा read कर सकता है, easily, छोटा-छोटा sentences है, जैसे कि ot sound बच्चा पढ़ लिया, जैसे कि a dot on pot, इसे बच्चा read कर सकता है, जैसे जग, डग, जग, a fox on box, इसे बच्चा easily read कर सकता है, तो ऐसे ही बच्चों को LKG में यह जो syllabus कित्रू पढ़ाना चाहिए, ताकि बच्चा easily पढ़ सके, और यह जो मैंने syllabus पनाई हूँ, इसके related जो भी worksheet में provide कर दूँगे, I hope this video will be very helpful for you, अगर helpful लगा तो please like करे, और इसके related और भी कुछ worksheet अगर आपको चाहिए, तो मुझे comment करके बताए, अगर चैनल में नए है तो please subscribe करे, have a good day, bye bye, take care.